अबाला के आसमान में उड़ने वाले कबूतर देश के सर्वशक्ति शाली फाइटर प्लेन राफेल के लिए बड़ा खत्रा साबित हो सकते हैं ये बात हम नहीं बलकि खुद एर फोर्स कह रहा है आपको बता दे कि एर मार्शल मानवेंदर सिंग ने हरियाना के चीफ सेक्टरी को एक पत्र लिखा है जिसमें उन्होंने ये खत्रा जाहिर किया है कि अंबाला में उड़ने वाले कबूतर ये तस्वीरें इस समय जो आप अपने मुबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं इसमें आप साफ देख सकते हैं कि फाइटर प्लेन राफेल और जगुआर के नस्दीक कबूतर उड़ रहे हैं ऐसे में अब इन्हीं कबूतरों को लेकर एर फोर्स ने राफेल के लिए चिंता जाहिर की है आपको बता दें कि एर मार्शल मानवेंदर सिंग ने चीफ सेक्टरी हरियाना को पत्र लिखकर ये चिंता जाहिर की है कि राफेल के लिए अंबाला के आसमान में उड़ने वाले कबूतर किसी भी वक्त बड़े हाथ से का कारण बन सकते हैं ऐसे में उन्होंने फैंसला लिया है कि एर बेस के 10 किलोमेटर के दायरे में किसी भी तरह के कबूतर उड़ाने और अन्य पक्षियों के उड़ने पर पूरी तरह से पाबंदी लगाई जाए जिसे गंबीरता से लेते हुए अंबाला नगर निगम ने भी कमरकसली है अब अंबाला नगर निग कारियों ने कबूतर रखने वाले लोगों को भी नोटिस जारी कर दिये हैं जिसके बाद यह साफ कहा जा रहा है कि अगर अदेशों की अवेल ना हुई तो ऐसे लोगों पर सक्त कारवाई भी की जाएगी क्योंकि ये मामला देश की रक्षा सुरक्षा और देश की संपत्त से जुड़ा हुआ है शीरि मानवेंदर सिंग जी एर मार्शल्स डेक्टर जिनल ने हमारे चीफ सेक्टी शीरिमेदी केशनिय रोडा आईयस को एक पत्तर लिखा और वह पत्तर हमारे पास डेक्टर जिनल अर्वन लोकल बोडी से प्राफ्ट हुआ उसमें ये किया गया है क कि जो भी एर सेशन जहां पर भी है उन एरिया में पक्षियों को ना रखा जाए क्योंकि रफैले खत्र होने के कारण पक्षी दस किलोमेटर के आसपस नजर नहीं आने चाहिए वहाँ पर तो इस संद्रम में नगरिंगा मंबाला के द्वारा लोगों को नोटिस दिया गया और उनको यह कहा गया कि अपने कबूतर जो पक्षी हैं अपने मुर्सिपल लिमिट्स और एर सेशन दस किलोमेटर से दूर ले जाए अन्था उनके विरुद नियमन सार कारवे की जाएगी वहीं अमबाला में कबूतर रखने वाले लोगों ने भी कहा कि उनके लिए देश पहले हैं कबूतर नहीं इन लोगों का कहना है कि अगर राफेल की सुरक्षा में कबूतर आगे आते हैं तो वो अपने कबूतरों को शेहर से बाहर ले जाएंगे तो सुना आपने की एर मार्शल का पत्र मिलने के बाद अमबाला नगर निगम भी राफेल की सुरक्षा को लेकर अब कहीं न कहीं सकत हो गया है और अब अमबाला में जिन लोगों ने कबूतर रखे हुए हैं या लोग कबूतर उडाते हैं उन्हें नोटिस जारी कर दिया गया है और अब अगर ऐसा काम दोबारा किया गया तो इन लोगों पर कारवाई की बाद भी नगर निगम कह रहा है ऐसे में अब हम भी कबूतर रखने वाले लोगों से यही अपील करेंगे कि वो लोग भी एरफोर्स और अमबाला नगर निगम के इस फैसले का स्वागत करें और इस मामले को गंभीरताज से लेते हुए देश के हित में ये बड़ा कदम उठाएं और अपने कबूतरों को एरबेस के 10 किलोमेटर के दाहरे से दूर ले जाएं क्योंकि आपकी एक भूल बहुत बड़े हादसे का कारण बन सकती है बहराल इसी तर अपडेट्स आपको देते रहेंगे जुड़े रही हमारे साथ हमारे फेस्बुक पेज अमबाला ब्रेकिंग न्यूस पर और हमें यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब कीजिए साथ ही प्ले स्टोर से हमारी आप भी डाउनलोड कीजिए